नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं आपके साथ श्वेता सिंह। खबर उत्तराखंड से है, जहां केंद्रीय ऊर्जा मंत्री श्री आर के सिंह ने सोमवार को जोशीमठ के रैणी क्षेत्र में ग्लेशियर टूटने से आई आपदा से रैणी एवं तपोवन क्षेत्र में हुए नुकसान का स्थलीय निरीक्षण कर स्थिति का जायजा लिया है। आपदाग्रस्त क्षेत्र से लौटते हुए जॉलीग्रांट एयरपोर्ट पर मीडिया से अनौपचारिक वार्ता करते हुए केंद्रीय ऊर्जा मंत्री श्री आर के सिंह ने बताया कि आपदा प्रभावित क्षेत्रों में rescue work ITBP, army, SDRF, NDRF एवं स्थानीय पुलिस द्वारा आपसी समन्वय के साथ किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इस आपदा में कार्यरत एक विद्युत परियोजना पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई है, जबकि तपोवन स्थित एनटीपीसी को भी काफी क्षति पहुंची है। उन्होंने कहा कि इस क्षेत्र में हुए नुकसान के कारणों की इसरो की इमेजेस के आधार पर एनटीपीसी, टीएचडीसी एवं एसजेवीएनएल के पदाधिकारी भी अध्ययन करेंगे। इनकी एक टीम पैदल भी क्षेत्र को भ्रमण के लिए जाएगी। उन्होंने कहा कि ऐसी आपदाओं की पूर्व जानकारी के लिए जिन हिल स्टेट में एनटीपीसी आदि के पावर प्रोजेक्ट है, वहां पर प्रोजेक्ट के साथ ही स्थानीय लोगों के व्यापक हित में अर्ली वार्निंग सिस्टम प्रणाली उपलब्ध कराई जाएगी। इससे पर्वतीय क्षेत्रों में भारी हिमपात के कारण उत्पन्न हिमस्खलन आदि की घटनाओं की पूर्व में जानकारी उपलब्ध हो सकेगी। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि इतनी बड़ी त्रासदी में पानी एवं मलबे के साथ तेज बहाव को रोकने में एनटीपीसी बैराज के मजबूत ढांचे ने एक बड़ा काम किया है, अन्यथा पानी का यह आवेग राज्य के नीचे के क्षेत्रों में भारी तबाही का कारण बन सकता था। 2013 में जिस प्रकार पानी के बहाव को टिहरी बांध ने रोकने का कार्य किया, उसी तरह इस बैराज ने भी पानी को रोकने का कार्य किया। उन्होंने कहा कि इस दुर्घटना में काफ़ी लोग मिसिंग हैं, जिनमें एनटीपीसी के इक्यानवे तथा निजी कंपनी के चवालीस लोग भी शामिल हैं। जितने लोग मिसिंग हैं उनको तलाशने का कार्य तेजी से किया जा रहा है। अब तक 20 शव बरामद किए जा चुके हैं। क्षेत्र के गांव के कुछ लोग लापता हैं, जिसमें दो पुलिस वाले भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि मृतक आश्रितों को राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार द्वारा आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाई जाएगी, जबकि एनटीपीसी के जो कार्मिक मिसिंग हैं, जिनके जीवित होने की उम्मीद कम है, उनके परिवारों को ऊंचाहार की दुर्घटना की भांति 20 लाख की आर्थिक सहायता दी जाएगी। उन्होंने कहा कि गांव के मिसिंग लोगों की कैसे बेहतर ढंग से मदद की जाए, इसकी भी योजना बनाई जा रही है। उन्होंने कहा कि यदि प्रभावित गांव वालों को एनटीपीसी में यदि वे चाहेंगे तो उन्हें काम दिया जाएगा। इसके अतिरिक्त सीएसआर के तहत भी पीड़ितों की मदद की जाएगी। उन्होंने कहा कि एनटीपीसी के टनलों को अभी लोडरों से डिस्टिल्ट किया जा रहा है, उनमें और तेजी लाए जाने के लिए पाँच स्लरी पंपों की व्यवस्था की जा रही है। इस अवसर पर सचिव ऊर्जा श्रीमती राधिका झा भी उपस्थित थी। Prime News24 के लिए श्वेता सिंह की रिपोर्ट।